दोस्तों आज काफ़ी टाइम से कबूतर खुले हैं क्योंकि मैं घर पे ही था, तो आज मैंने काफ़ी टाइम कबूतरों को खोल दिया, करीब डेढ़ से पौने दो घंटे हो चुके हैं। सारे कबूतरों ने दाना पानी खा लिया है। कुछ कबूतर अपने दीवार पे जाकर बैठे हैं, ये देख सकते हैं आप, चार कबूतर दीवार पर जाकर बैठे हैं। एक बच्चा ये है अपना घर का पट्टा, एक ये इधर बैठा हुआ है, ठीक है। ये सारे के सारे आप आराम से इंजॉय कर रहे हैं। सारे कबूतर एक से बढ़कर एक आप अपनी अपनी कलाबाजी दिखाएंगे, ठीक है। कोई गुटर गू करेगा तो कोई पलटी मारने की कोशिश करेगा, कोई हवा में उड़ेगा। और जिन कबूतरों को भाई कैल्शियम की ज़रूरत होगी वो अंडे के छिलके खाएंगे, कुछ अपनी कबूतरियों के साथ रोमांस करेंगे, ठीक है। अब अंडे वाली कबूतरियाँ आप अंडों पे बैठी है, बच्चे वाली एक आधी बच्चे पे बैठी होगी जिसके बच्चे छोटे हैं। बाकी सारे के सारे कबूतर भाई अपने मस्त इंजॉय कर रहे हैं। अभी एक ये वफादार कबूतरी अपने घर की, ये भी अपने बच्चों को ज़्यादा टाइम खुला नहीं छोड़ती है। अभी सारे कबूतर उनको आप देख सकते हैं। अपने पास करीब बच्चों को मिला के चालीस बयालीस कबूतर हो गए होंगे भैया। चालीस बयालीस कबूतर कम नहीं होते अपने पास, इतने हैं अभी की हालत में, जो कि उसमें बच्चे होंगे आठ से दस दस बच्चे होंगे अभी, ठीक है। और चार अंडे अभी कायम हैं जो चार चार दिन के समथिंग हो चुके हैं। चार अंडे अभी अपने पास कायम हैं और चालीस बयालीस कबूतर हैं बच्चे सहित, बच्चे छोटे बच्चे भी उसमें आ गए, चार चार दिन दो दो दिन के भी। तो इतने अभी अपने पास कबूतर हैं। ये आप अभी देखिए कबूतर एक कतार में बैठे हैं, मस्त लाइन लगाकर बैठे हैं, है ना। और इसमें भाई सारे पट्टे हैं नए, सिर्फ उसमें उधर से देखा जाए तो ये तीसरे नंबर का ये है एक कबूतर बड़ा, बाकी एक दो तीन चार पाँच पट्टे हैं और बहुत मस्त उड़ान देने वाले पट्टे हैं भाई। और सभी बड़े साइज के, जिन्हें बड़ी साइज का बोलते हैं, और एक है मीडियम साइज का, ये जो लास्ट में है। इस कबूतर की साइज़ थोड़ी कम है क्योंकि इसकी माँ हल्के कम साइज़ की है, छोटी साइज़ की है। बाकी इसका बाप था पलटी मार, वो अच्छी खासी साइज़ का था। और ये जो लाल कबूतर है ना अपने घर का, ये जो लाल कबूतर, इसके बच्चे भाई बहुत बड़े बड़े निकलते हैं। मतलब इसकी जो हाइट है और इसकी मादिन की भी हाइट है अच्छी खासी है, और इनके बच्चे जो है वो काफ़ी बड़े होते हैं। जैसे कि ये अभी मेरी उंगली के सामने ये लाल बच्चा, ये इसी का है और अभी दो महीने के समथिंग, हाँ दो से ज़्यादा हो गया होगा, अभी तारीख याद नहीं है मुझे। और वो वाला बच्चा साढ़े तीन महीने का हो चुका है, ठीक है। जो इसके पीछे, ये लाल के पीछे जो है ना, जो खुजल रहा है, वो तीन से ऊपर हो गया, कितना हुआ है अभी कंफर्म नहीं है, ठीक है। तो ये बच्चे बड़े बड़े निकालती है। और दूसरा वो जो कबूतरी है, ठीक है भाई, वो सबसे बीच में, बीच वाली कबूतरी है, वो बीच वाली कबूतरी और उसके साथ उसी का बच्चा है। तो ये भी बहुत बड़े बड़े अंडे और बच्चे भी बहुत बड़े बड़े उनमें से निकलते हैं। ये बहुत बड़ा अंडा देती है, मतलब ये लाल जोड़े के अलावा एक वही कबूतरी है जिसके बच्चे बहुत मस्त निकलते, क्योंकि बड़ा साइज का अंडा देती है। उसका नर भी बड़ा और वो खुद भी बड़ी और उसके बड़े भी बच्चे भी बड़े निकलते। ये जो बच्चा है ये भी उसी का है, वो हरा वाला बच्चा है जो, वो भी उसी का है, ठीक है। और कहाँ गया एक वो उसके साथ जो चुग रहा है दाना, वो भी उसी का है। तो सारे बच्चे उसके बड़े होते हैं। और ये नर अभी पहली बार अपन ने ये इसको ये ऑटोमेटिक जोड़े में डाला और इस इसने पहली बार अंडे दिए इसकी मादिन ने। तो इसका अभी कुछ रिजल्ट आया नहीं, क्योंकि ये इसका बाप मर गया था, तो ये इसने इसकी माँ के साथ जोड़ा डाल लिया, ठीक है। और ये वाला नर भी, इसके भी पहली बार अपन ने बच्चे लिए हैं। इसकी जो मादिन है वो ये वाली मादिन, और ये नर, इसका भी पहली बार अपन ने बच्चा, दो बच्चे हैं तो पहली बार ही अपन ने लिए हैं, ठीक है। तो इसके बच्चों का अभी अपन देखेंगे कैसे उड़ान, क्योंकि ये भी कभी कभार पलटी मारता है, ज़्यादा नहीं मारता, उड़ेगा तो एक दो मार लेगा, कभी कभी मारता है कभी नहीं मारता है, ठीक है। तो इस कबूतरी के बच्चे अच्छे खासे बड़े होते हैं। बाकी अभी लक्के के बच्चे उन भी ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। उनको थोड़ा मच्छरों ने पिछवाड़े पे काट लिया था भाई, तो उनको जो दाने वाने हो गए थे, तो मैं उनको दवाई वगैरह भी लगा रहा हूँ। और अभी अंदर है, काफ़ी मस्त बच्चे हैं। तो भाई अभी ये जो अपने कबूतर कबूतरियाँ हैं, सारे के सारे खा पी लिए हैं और दाना वाना सब दूर पड़ा है। यहाँ भी मैं दाना डाल दिया था और वहाँ तो आपको दिख ही रहा होगा, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए दाना पड़ा है, तो दाना काफ़ी डाल देता हूँ मैं। अपने कबूतर भरपेट खाना चाहिए, ऐसा नहीं कि दाना पड़ा है और दाना इधर उधर बीट वीट में हो रहा, ये नहीं होना चाहिए। सिर्फ भरपेट खाना चाहिए। जैसे ही खाया दाना छोड़ा, उसको सोर लो अच्छे से, बीट वीट नहीं आए और उसकी ट्रे में डाल दो, है ना। तो उससे क्या रहता है, आपका दाना वेस्टेज नहीं जाएगा और आपका कबूतर उनमें गंदगी करके वो खाएगा भी नहीं। और उससे क्या रहता है कि अपने कबूतरों को सेहत बढ़िया रहती है, बीमार नहीं पड़ते। अभी मेरे ड्रिंकर में आपको दिखेगा पानी बिल्कुल साफ, ये देखिए दिखा साफ, बिल्कुल भी गंदा पानी में पिलाता नहीं हूँ अपने कबूतरों को, गंदा दाना खिलाता नहीं हूँ। तो कबूतरों की सेहत पे ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि बार बार ब्रीडिंग करते हैं, बार बार ब्रीडिंग करते हैं, और ऐसे में अगर हम लोगों ने इनकी सेहत पे ध्यान नहीं दिया तो हो जाएंगे बीमार, मर भी सकते हैं, कुछ भी हो सकता है।
तो भाई इनकी सेहत पे ध्यान देना अपनी सेहत पे ध्यान देने जैसा ही मेन काम होता है। लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि कबूतरों के मामले में अगर लापरवाही की तो आपके कबूतर, फिर आपका दड़बा है जो पूरा एक बार बीमारी आई और आपके दड़बे में हलचल हो जाएगी, फिर एक के बाद एक, एक के बाद एक बीमार पड़ते रहेंगे और कोई मतलब वाली बात नहीं, आपका खेल बिगड़ जाएगा। तो अपने घर की कुछ ऐसी प्रक्रिया चलती है रोज़ की। आज काफ़ी टाइम कबूतरों को छोड़ दिया तो कबूतर भी हैरान है, क्या बात है आज 2 घंटे के समथिंग हो गए, अंदर ही नहीं डाला, जबकि मैं इनको 15 मिनट छोड़ता हूँ, फिर उसके बाद इनको अंदर हकाल देता हूँ, तो वो क्या सोचते हैं कि अरे यार अब तो अपन थोड़ा बहुत भूखा रह जाएंगे। फिर दूसरी बार छोड़ता हूँ मैं, फिर 15-20 मिनट छोड़ता हूँ, आधे पौन घंटे में उनका हो जाता है। फिर उसके बाद में उनको थोड़ी देर उड़ने दो, अगर उड़ रहे हैं तो, नहीं उड़ रहे हैं तो बंद कर दो, जैसे मस्ती में आए कबूतर तो बंद कर दो। तो इससे क्या रहता है कि भाई कबूतर को एक डर सा लगा रहता है कि फटाफट खा लो, अगर अंदर डाल दिया तो हो सकता है कि भूखे रह जाए। तो उनको ऐसा थोड़ा चमका के रखो कि भाई थोड़ी देर खोलेंगे और अंदर डाल देंगे, फिर वो भूखे रह गए। अगर दूसरी बार खोला तो खट, मतलब हैंड टू हैंड 2 मिनट बाद ही ऐसे ही हल्का गेट धका दो और बाद में 2 मिनट बाद फिर वापस खोल दो, फिर वो डर के मारे फटाफट खाएंगे, वो अपनी मस्ती वस्ती बंद कर दे। फिर उनने खा लिया, पानी वानी पी लिया, फिर उसको क्या करो, थोड़ी देर उड़ने दो, घूमने फिरने दो। ये सही प्रोसेस होती है। ऐसा नहीं कि आपने आ, खाना खा लिया, कबूतरों ने दाना चुग लिया, वो वापस डाल दिए तो खोले ही नहीं। हाँ, इतने टाइम में क्या होता है कि वो अपने कबूतर अपने बच्चों को भी भर देते हैं और फिर उनको लगती है भूख, तुरंत तक पेट खाली हो गया, अपने लिए तो कुछ उनने बचाया नहीं। तो वो क्या करते हैं, अपने आप को भी भरने के लिए, अपने अपना पेट भरने के लिए फिर दोबारा उनको टाइम चाहिए 15 से 20 मिनट का, तो फिर वो अपने हिसाब से खा पी के रेडी हो जाते हैं। फिर सेकंड टाइम में आपको उनसे कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि वो फिर सेकंड टाइम में खुद ही फुल हो गए होंगे और उनको फिर वो ज़रूरत नहीं रहेगी और समय की, कोई दिक्कत नहीं। तो भाई कुछ आज का दिन ऐसा रहा, काफ़ी टाइम मैंने दे दिया है और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।